कि साथिया घारत का डिजिटाल फिंटेक सॉनुशन और आज यूग फिंटेक का है इसके विशे में मैं कहूंगा कभी पार्लामेंट के अंदर एक बार चर्चा हुई है वह सुन देख लेना जिसमें देश के वित्तमंत्री जी बाशान कर रहे हैं कि लोगों को पाद इफोन नहीं है लोग डिजिटल कैसे करेंगे पथाने क्या-क्या वो बोले है आप सुनो गयों तो आपको असरे होगा बहुत पढ़े लिखे लोगों का यही तो हाल होता है फिंटेक यूपी आई याने यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस आज पूरी दुनिया इसको आकर सित हो रही है वर्ल बैंक समेच सब ने यह उत्तम से उत्तम प्लेटफॉर्म के रुप में उसकी तराना की है और मैं आपसे कहूंगा कि यहां प्रदरशनी में पूरा फिंटेक डिवीजन है यह कैसे काम करते हैं उसका आपको वहां देखने को मिलेगा किस प्रकार से मोबाइल फोन पर पेमेंट होते हैं कैसे पैसे आते हैं जाते हैं सारा वैसे आपको यहां देखने को मिलेगा और मैं कहता हूँ यह फिंट्रेक का जो प्रयास हुआ है यह सही माइने में इसका उतम से उतम समाधान है इसमें जो ट्रेक्नोलोजी है वो भरत की अपनी यह यह उथे पीपल देश्वास्यों ने इसे अपने जीमन का हिस्सा बनाया यह आनि आप द पीपल इसने देश्वास्यों के लें-द देन को आसान बनाया यह लोई पीपल इसी वर्ष मई के महिने में भारत ने हर मिनिट गर्व करेंगे दोस्ता भारत ने हर मिनिट में एक लाग तीस हजार ते अधिक यूपी आई ट्रांजेक्शन हुए है हर सेकंड आउसतन दो हजार दोसो ट्रांजेक्शन कम्प्लिट हुए है प्रती सेकंड यानि अभी जो मैं आपसे भाशान कर रहा हूं जब तक मैं यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस इतने शब्द बोलता हूं इतने समय मैं यूपी आई से साथ हजार ट्रांजेक्शन कम्प्लिट हो चुके हैं मैं जो दो शब्दों बोल रहा हूं इतने समय मैं यह काम आज डिजिटल इंडिया के मादम से हो रहा है और सात्यों आपको घर्व होगा भारत के कोई कहता है अनपढ़ है डिकना है फलाना है यह है वो है पता सो बताता है वो देश की ताकत देखिए मेरे देश्वास्यों उनके सामने वेरा देश जो डेवलोपिंग कंट्रिक के दुनिया में है दुनिया का 40 प्रतीशर डिजिटल लेंडें हमारे हिंदुस्तान में होता है दोस्तों इसमें भी बिम UPI आज सरल डिजिटल ट्रांजेक्शन का ससक्त माध्धम बन कर उपरा है और सबसे बड़ी बात कि आज किसी मोल के भीतर कि बड़े-बड़े ब्रांट्स बेचने वाले के प्रास ट्रांजेक्शन की जो टेक्नोलोजी है वही टेक्नोलोजी आज उसके सामने रेडी पट्री वाड़ा और थेला वाड़ों बैठों है नापनों फुट पाइट पर साथ सौ आर्शो रुप्या कमा तो हो है ऐसा महनत कस्त मद्दूर के पास भी वही व्यवस्ता है जो बड़े-बड़े मौल में अमीरों के पास है कि वरना वो दिन भी हमने देखे हैं जब बड़ी-बड़ी दुकानों में क्रेडिट और डेबिट काड़ चलते थे और रेडी ठेले वाला साथी ग्राहक के लिए छुटे पैसे की तलास में ही रहता था और अभी तो मैं देख रहा था एक दिन बिहार का कोई प्लेट फॉर्म पर कोई बिच्छा मांग रहा था तो वो डिजिटल पैसे लेता था वो अपना क्यूखर क्यूखर खुड़ बताता था अब देखिए भाई दोनों हर किसे पास अमीर हो या गरीब हो गाउं का हो या शहर हो हर एक के पास समान शक्ति है यही डिजिटल इंडिया की ताकत है इसलिए आज दुनिया के विख्षित देशों या फिर वो देश जो इस प्रकार की टेक्नोलोजी में इंवेस्टमें नहीं कर सकते उनके लिए यूपी आई जैसे भारत के डिजिटल प्रोडेक्ट आज आकर्षन का केंद्र है हमारे डिजिटल साडुशन में स्केल भी है यह सिक्योर भी है और डेमोक्रेटिक वैल्यूज भी है